जय हिंद दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूबर हैं, आपका एक YouTube चैनल है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। दोस्तों यहाँ पर YouTube का एक लेटेस्ट अपडेटेड फीचर आया है जिसको जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। और पर्सनली अगर आप अपने चैनल को ग्रो करना चाहते हैं, आप अपने चैनल को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो इस फीचर को, इस अपडेट को आपको ज़रूर से जानना चाहिए और उसको ज़रूर से यूज़ करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि आखिर वो अपडेट है क्या।
तो इस लेटेस्ट फीचर को जानने के लिए सबसे पहले आपको अपने क्रोम ब्राउज़र पर अपने स्टूडियो एप्लीकेशन को, स्टूडियो जो वेब एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। यानी कि आपको गूगल पे सर्च करना है यूट्यूब डॉट कॉम, वहाँ पर आपको राइट साइड में लोगो दिखेगा, वहाँ पर आपके YouTube स्टूडियो को ओपन करना है। दोस्तों इसको ओपन करने के बाद एनालिटिक्स में आपको आ जाना है। एनालिटिक्स में जब आप आएंगे तो ऊपर के सामने, ऊपर की साइड में आपको कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे जिसमें ओवरव्यू, रीच, एंगेजमेंट, ऑडियंस और रिवेन्यू, और इसके बाद एक ऑप्शन आपको दिखाई देता है Research का। दोस्तों यही है वो नया फीचर Research वाला जो आपको नया मिला है, YouTube ने इसको अपडेट किया है अपने स्टूडियो पर। दोस्तों यहाँ पर Research वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। अब जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा यूज़र इंटरफेस होगा। दोस्तों Research जो ये फीचर है इसका मतलब ये है कि आप जो अपने वीडियो के लिए टॉपिक फाइंड आउट करते हैं, अब उसको फाइंड आउट करने के लिए आपको किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन या वेबसाइट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही आपको गूगल पर जाकर कुछ सर्च करना पड़ेगा। यहाँ पर YouTube ने इन सभी को अपने कह सकते हैं प्लेटफॉर्म पर भी आपको प्रोवाइड करा दिया है। अब दोस्तों इसमें आपको तीन ऑप्शंस नीचे दिखाई देते हैं, जिसमें पहला है सर्च अक्रॉस YouTube. दोस्तों इसका मतलब है कोई भी टॉपिक वो आपका how to से स्टार्ट हो सकता है, वो आपका कोई सिंगल वर्ड हो सकता है, उसको आप यहाँ पर सर्च करिए। फिर वो जो सर्च आप करेंगे वो ये दिखाएगा कि उसकी सर्च वॉल्यूम क्या है जो आप सर्च कर रहे हैं। मान के चलिए मैं कुछ यहाँ पर सर्च आपको करके दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर मान के चलिए मैं आपको सर्च करता हूँ YouTube टिप्स, मैं इसको यहाँ पर आपको सर्च करके दिखा देता हूँ। YouTube टिप्स मैंने सर्च किया। अब ये देखिए आप, ये कितने सारे कीवर्ड YouTube टिप्स से रिलेटेड आ गए। इसमें जो सबसे पहला है जो मैंने सर्च किया था उसकी जो सर्च वॉल्यूम है, आप राइट साइड में देखिए, इसकी जो सर्च वॉल्यूम है वो कितनी ज़्यादा है, हाई है, यानी कि बहुत ज़्यादा लोग इसको सर्च कर रहे हैं। तो ऐसे में आप अलग-अलग टॉपिक्स को यहाँ पर डालिए, अलग-अलग टॉपिक्स को आप सर्च करिए और जो आपको हाई वॉल्यूम वाले सर्च वाले टॉपिक्स मिले उन पर आप वीडियोस बनाइए। आपको ये भी नहीं करना है तो आपको जो सेकंड ऑप्शन यहाँ पर मिलता है वो मिलता है योर व्यूअर्स सर्चेस, यानी कि आपका चैनल है, आपके जो व्यूअर्स, आपके जो सब्सक्राइबर्स हैं वो कौन-कौन से टॉपिक्स को सर्च कर रहे हैं, ये यहाँ पर आपको अच्छी खासी जानकारी मिल जाती है। आप देखिए नीचे आपको सात से आठ कीवर्ड यहाँ पर और ज़्यादा दिखाई दे जाते हैं। साथ ही नीचे आपको एक से तीन पेज तक की यहाँ पर क्वांटिटी मिल जाती है। तीन पेज में आपके जो आपके जो व्यूअर्स हैं जो सर्च कर रहे हैं वो टॉपिक्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, जिनका जो सर्च वॉल्यूम है वो सबका हाई है।
तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक बना बनाया टॉपिक मिल जाता है। अब आपको दिमाग लगाना है कि मुझे इस टॉपिक को कैसे बनाना है और किस टाइप की वीडियो मुझे इस टॉपिक पे बनानी है। तो दोस्तों YouTube यहाँ पर अपने व्यूअर्स, अपने क्रिएटर्स को अच्छे खासे टॉपिक्स प्रोवाइड करा रहा है खुद के ही प्लेटफॉर्म पर, ताकि उनके क्रिएटर्स को कहीं और जाना ना पड़े, सब्सक्रिप्शन वाले वेबसाइट्स को ना परचेज करना पड़े। जो लास्ट वाला ऑप्शन है वो है सेव्ड का। इस सेव्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो आपको नीचे दिखाई दे रहे हैं ऑप्शन, योर व्यूअर सर्चेज वाले ऑप्शन में, इसको आप सेव भी कर सकते हैं आगे के लिए। मान के चलिए अब ये दिखा रहा है, कल ये दिखाएगा, दो चार दिन बाद हट जाएगा, लेकिन इन टॉपिक्स को आपको सेव करना है तो लेफ्ट साइड में आप देख पाएंगे एक आपको आइकन दिखाई देगा और इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये यहाँ सेव हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर इस पर आप क्लिक कीजिए और ये यहाँ पर सेव हो जाएगा। अब इस सेव्ड वाले ऑप्शन पर जब मैं क्लिक करूँगा तो जो मैंने सेव कर रखे हैं अपने टॉपिक्स वो सभी यहाँ पर दिखाई देंगे। तो कुछ इस तरीके से आप इन तीनों टॉपिक्स का, तीनों फीचर्स का, सॉरी, तीनों फीचर्स का यूज़ करके अपने चैनल को ग्रो कर सकते हैं, अपने जो वीडियोज़ हैं उनको और ज़्यादा अच्छा और ज़्यादा सर्च वॉल्यूम वाले वीडियोज़ बना सकते हैं ताकि आपके वीडियोज़ अच्छे चलें, आपके व्यूज़ अच्छे आएँ। तो इस तरीके से आप इस फीचर का कहीं ना कहीं बहुत अच्छे तरीके से अपने चैनल को ग्रो करने के लिए यूज़ कर सकते हैं।